आनंदा डेरी लिमिटड ने श्री बांके बिहारी मंदिर प्रांगन ब्रिंदावन में आनंदा ब्रज दही लॉंच किया बुलन शहर आनंदा डेरी लिमिटड कॉपोरेट कार्याले एच 112 सेक्टर 339 दाद्वारा आज श्री बाके बिहारी मंदिर व्रिंदावन में पुजारी शोवित मिश्रा ने विदिवत पुजा अर्चना की श्री बाके बिहारी के चरणों में आनंदा ब्रज दही का प्रसाद चड़ाकर आनंदा ब्रज दही का शुभारम्प किया आनन्दा की यह एक अच्छी पहल है कि दही का नाम ब्रिज दही रखा है जो श्री कृष्ण भगवान को दही अधिक पसंद है जिसकी शुरुआत श्री बांके बिहारी मंदिर से की है इस दही की खासियत है कि जो दही मिट्टी के बर्तन में जमता है उससे भी अच्छा जमेगा क्यूंकि दही जमाने का कल्चर डेन्मार्क की एकलोती कमपनी भारत में सिर्फ आनन्दा डेरी लिमिटेड को भी सप्लाई करेगी आनन्दा डेरी के चेर्मीन डॉक्टर राधेश्याम दीक्षित ने बताया कि आनन्दा डेरी लिमिटेड के उत्तर प्रदेश में पांच मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट जिलाहापुर, बुलंद शहर अम्रोहा, राइबरेली, रॉबर्ट गंज सुन्भद्र में स्थापित है उक्ट मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट से कई तरह के मिल्क उपपाद तयार कर देश विदेश को भीजे जाते हैं आनन्दा का एक पशु आहर सयंत्र भी स्याना बुलंद शहर में स्थापित है उक्ट सयंत्र से उच्च क्वालिटी का पशु आहर तयार किया जाता है चेयर में ने बताया कि आनन्दा की डॉक्टरों की टीम गाउंग गाउंग में जाकर पशुओं की नस्व सुधार का कार्य करती है आनन्दा डेरी से सीधे तोर पर 3,000,000 किसान और किसान महिलाएं पहले से जुड़ी हुई है जो 6,000 गाउं से दूद खरीदती है जिनकी पेमेंट सीधे किसानों के बैंक खाते में डिजिटल की जाती है आनन्दा डेरी, लोकल फो ग्लोबल पर भी काम कर रही है आनन्दा डेरी के पिल्खुआ में स्थित फैक्टरी से कई उत्पाद विदेशों में भी जाते हैं इस मौके पर डेन्मार्क की कंपनी CHR Hinson KMD अनुराग चाटा, नीरज कुमार, विजय यादव, विजय पूर्दार और आनन्दा डेरी के डाइरेक्टर सुरज दीक्षित, रहुल दीक्षित आदी उपस्थित रहे सबसे पहले मैं सभी भरजबासियों को धन्यवाद देता हूँ कि आज ऐसा मुका हमें मिला यहाँ पर कि भगवान के दरवाजे पर आतर थे और प्रभू के काम को हमने एक अंजान देने की कोशिश की है यह जो भगवान के जमाने से जो कल्चर जो खट्टा जिसको हम जामन बोलते हैं जिससे हम दही जमाते हैं वो डैनमार्क की कंपरी किस्चन हेंसन आप अमुराप चड़णा जी हमारे साथ हैं इनके साथ मिलके अनुबंद करके अग्रीमेंट करके उस कल्चर के दुर्श्म होता है उसको हमने पैदा किया और उस कल्चर से ये जमाया है और इसका नाम दिया है आनंदा ब्रज जही इस दही की खासियत है कि ये दही जो आज आपके जो कुंडे में जमता है ब्रज में उस दही से बहतर होगा और ये इस दही को आप कन्या कुमारी से लेके स्रीनगर कस्मीर तक इस दही को आप पहुचा पाएंगे इसकी पूरपर सेल्फ लाइट मिलेगी और सबसे बड़ी खासियत होगी जो भगवान किस्न के जमाने का जो कल्चर है वो पूरे देश को खाने को मिलेगा वो दही खाने को मिलेगा और देश रही नहीं इसको आगे आने पहले समय में आनंदा इसको मार्कीट करेगा पास के देशों में भी जैसे ही सिंगापूर जाएगा ये मौरिशस जाएगा ये जिसीजी कंट्रीज में भी जाएगा जिन्दावन किस जगर पर यह बोना है मैं तुको आनंदा की जो फैट्री है वो उत्तर प्रदेश में पांच फैट्री हैं आज उत्तर प्रदेश में 6,000 गाउं से हम लोग दूद एकतरित करते हैं आज 6,000 गाउं में 3,000,000 पिसानों से हम 10,000,000 लिटर को रोजका एकत्रित करके और उसको पूरे प्रोसेस करके लगबग 85 पुड़क हम लोग आज बना रहे हैं और ये पूरे उत्तर भारत में 2,000 डिस्टिबूटरों के द्वारा ये पूरा डिस्टिबूट हो रहा है ये न ये डेड़ सो ग्राम की छोटी पैकिंग होगी इससे छोटी पैकिंग और 80-90 ग्राम की भी आएगी और बड़ी पैकिंग ये पांच किलों दस किलों तक भी जाएगी ये आने वाले समय में सबसे पहला जो काम करेगा जो हम लोगों ने कोबिट के टाइम पर देखा है कि आपका स्वास्त हैं और स्वास्त में भी अगर सबसे जादा जलूरी है वो है अपकी इम्यूटी तो ये इम्यूटी को बढ़ाएगा क्योंकि जो भगवान को हमने उनकी मीरा में कि भगवान माखन चुरां के निखाते भी चुरा के खाते थे यह सबसे ज़्यादा एम्यूनिटी बुस्टर होता है और इसमें वो बैक्टीरिया है कि जो हमारे गट को जो हमारे पेट को हेल्दी करता है अरण चड़्णा जी मेरे साथ ने क्रिस्टन हैंसें के मैं चाहूंगा कि वो सब्दों भी बताएं इस परड़ाएं के बारे मीरे इस यारा ऑफ वी एक अड़िक तर देनवां करता है अजिए प्रॉटर्ट है उसके क्या ख़ते हैं? उसर क्रिस्टन एंसन एक दिन्माक की कंपनी है, हम आनंदा हूच के साथ में बहुत सालों से काम कर रहे हैं उसके साथ में आज करीब दोठाई तीन साल पहले हमने प्रज का दहीं टेस्ट किया था और हमने अपने पूरी लाइबरी प्रिशन से उनको सब को देखा और एक ऐसा दही निकाला जिसका गेस्ट और जिसका जो सारी खासियत है तो इक तब ब्रज के तहीं के तरह यही सबसे बड़ी खासियत है इसके बड़ी खासियत के अंबर यह रहेगी कि यह जल्दी से खटा नहीं होगा इसकी अशेल्फ लाइब बड़ेगी और एक तम सबसे जो कहते हैं प्योर इंवायर्मेंट से बनके आरा है इसके इंदर किसी तरह का इडलिक्रेशन नहीं है और जैसा टेस्ट